दोस्तों Xiaomi ने आज इंडिया में अपनी एक नई smartwatch को लॉन्च कर दिया है, Mi Watch Revolve Active। आपको याद होगा कि last year Mi Watch Revolve launch हुई थी, अब उसी का आप सक्सेसर बोल सकते हो। Mi Watch Revolve से थोड़े ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे Mi Watch Revolve Active में। तो इस वीडियो में मैं आपको Mi Watch Revolve Active के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ, क्या इसकी प्राइस इंडिया में रखी गई है और क्या आपको इस वाले smartwatch को बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो सब कुछ आगे आपको पता चलने वाला है Mi Watch Revolve Active के बारे में। सबसे पहले अगर दोस्तों डिज़ाइन की बात कर लें तो जैसे आपको Mi Watch Revolve दिखती थी वैसे सिमिलरिटी आपको Mi Watch Revolve Active में भी देखने को मिलेगी। ऐसे अब डिज़ाइन वाइज कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं है, डिज़ाइन वैसे ऑलमोस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो डिस्प्ले मिलती है आपको Mi Watch Revolve Active में 1.39 इंच की सर्कुलर AMOLED display है और दोस्तों इसमें 46 mm का आपको डायल मिलता है, तो डायल काफ़ी बड़ा होने वाला और डिस्प्ले भी आपको बड़ी मिल जाती है, AMOLED display है। इसमें three twenty six P P I pixel density मिल जाती है और फोर फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, मतलब कि डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होने वाली है इस वाले smartwatch की। Four five four into four five four pixel का स्क्रीन रेजोल्यूशन भी देखने को मिल जाता है। 110 प्लस आपको watch फेसेस भी इसमें देखने को मिल जाती है, 110 से भी ज़्यादा watch फेसेस यहाँ पर होने वाली है। कलरफुल अच्छी डिस्प्ले है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन आपको मिलता है। तो ओवरऑल जो डिस्प्ले मिल रही है Mi Watch Revolve Active में, अच्छी खासी डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है। डिस्प्ले वाइज कोई भी प्रॉब्लम आपको इस वाले smartwatch में देखने को नहीं मिलेगा। फिटनेस फीचर्स की अगर बात करें दोस्तों तो Mi Watch Revolve Active में आपको S P O two monitoring मिल जाती है, जिससे आप अपना ऑक्सीजन लेवल मॉनिटर करोगे। हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है जो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करने वाली है। स्लीप ट्रैकिंग है, एनर्जी मॉनिटरिंग भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है, स्ट्रेस मॉनिटरिंग है, ब्रीथिंग ट्रेनिंग है, वी ओ टू मैक्स भी मिल जाता है, स्टेप काउंट, कैलोरी बर्न, जो बेसिक और फीचर्स होते हैं फिटनेस वाले वो सभी के सभी आपको इस नए smartwatch में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हाईलाइटिंग पार्ट आपको S P O two sensor वगैरह देखने को मिल जा रहा है। और इसके बाद में दोस्तों अगर स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो जिनके Mi Watch Revolve थी उससे बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड आपको revolve Active में देखने को मिलता है। इस नए smartwatch में आपको 117 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल रहा है, 117 स्पोर्ट्स मोड है दोस्तों। और इसमें से जो 17 स्पोर्ट्स मोड है वो जो है प्रोफेशनल स्पोर्ट्स मोड होने वाले हैं। तो अब स्पोर्ट्स मोड दोस्तों जो यहाँ पर आपको मिलते हैं 117, अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कितने सारे स्पोर्ट्स मोड यहाँ पर होने वाले हैं। तो आपके डे टू डे लाइफ में जो भी स्पोर्ट्स मोड आप यूज़ करते हो या फिर आप कभी कभार कोई स्पोर्ट्स मोड को यूज़ करते हो तो सब के सभी आपको Mi Watch Revolve Active में देखने को मिल जाएगा। बैटरी कैपेसिटी की अगर बात हो भाई तो इस वाले smartwatch में आपको 420 एम एच की बैटरी मिलती है। कंपनी ऐसा क्लेम करती है कि 14 डेज़ का बैटरी लाइफ मिलता है आपको सिंगल चार्ज पे। अगर आप इसको पावर सेव मोड वगैरह पर यूज़ करते हो तो लगभग से आप 22 डेज़ का बैटरी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और 0 टू 100% ये वाली smartwatch सिर्फ 2 घंटे में चार्ज होती है। तो अगर आप इसको 2 घंटे चार्ज करोगे तो एटलीस्ट आपको 14 डेज़ का बैटरी बैकअप इसमें देखने को मिल जाता है।
इसके बाद में दोस्तों Mi Watch Revolve Active में अगर नोटिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको कॉल नोटिफिकेशन आएगा, मैसेज है, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, सारे सोशल मीडिया ऐप्स के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे, वेदर अपडेट है, फ्लैश लाइट है, फाइंड my phone है, alarm, camera shutter, music control, इस तरह के बहुत सारे फीचर्स आपको इसके नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएगा। तो इस बार काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाती है और बहुत सारे नोटिफिकेशन कंट्रोल्स भी आपको इस वाले smartwatch में देखने को मिल जाएगा। इसमें एक हाईलाइटिंग बात ये भी है दोस्तों कि Mi Watch Revolve Active में आपको बिल्ट इन अलेक्सा देखने को मिलता है, तो आप एलेक्सा से कमांड देके कुछ भी काम करा सकते हो, या फिर आपके घर में लाइट्स वगैरह स्मार्ट लाइट्स हैं तो आप उनको कंट्रोल कर सकते हो एलेक्सा के थ्रू। इसमें आपको बिल्ट इन जीपीएस भी मिलता है। जीपीएस की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी होने वाली है क्योंकि इसमें जीपीएस, ग्लोनास, गैलीलियो और बीडीएस का सपोर्ट मिलता है, तो काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी आपको मिलती है अगर आप कोई एक्टिविटी करते हो आउटडोर जाके, अगर आपका फ़ोन नहीं है आपके पास में, तो ये smartwatch काफ़ी डिटेलिंग के साथ में आपका जीपीएस डेटा कलेक्ट करेगी। बाद में आप उसको अपने फ़ोन के साथ में सिंक करके सारा डेटा देख सकते हो कि आपकी वॉकिंग रनिंग किधर किधर से हुई है, वो सब कुछ मैप में अपडेट हो जाएगा। सेंसर्स की अगर बात हो दोस्तों तो Mi Watch Revolve Active में आपको हार्ट रेट सेंसर मिलता है, एक्सेलरेशन सेंसर है, जायरोस्कोप है, जियो मैग्नेटिक है, एयर प्रेशर सेंसर और एम्बिएंट लाइट सेंसर भी आपको इसमें मिल जाता है। तो मतलब कि जो ब्राइटनेस है डिस्प्ले की वो ऑटोमेटिक भी एडजस्ट होती रहेगी आपके कंडीशंस के हिसाब से। इसमें ब्लूटूथ 5.0 मिलता है, तो इसकी मदद से आप जो है एंड्रॉयड एंड आईओएस के साथ में इस वाले smartwatch को कनेक्ट कर सकते हो। बस आपको Xiaomi wear app को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना होगा। Mi Watch Revolve Active 5 ATM water resistant के साथ में भी आती है, तो इसको पहन के आप स्विमिंग शावर आराम से कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको इस वाले smartwatch में आने वाली नहीं है। तो दोस्तों कुछ इन्हीं कमाल के फीचर्स के साथ में Mi Watch Revolve Active आज इंडिया में हुई है लॉन्च। बात करें अगर इसके प्राइस की दोस्तों तो इसकी प्राइस रखी गई है nine thousand nine hundred ninety nine, मतलब कि टेन थाउजेंड में ये smartwatch लॉन्च हुई है। लेकिन अभी इनका कुछ ऑफर चल रहा है, बट ऑफर होगा या दोस्तों तो उसमें eight thousand nine hundred ninety nine की आपको ये smartwatch मिलेगी। अगर आपके पास में एच डी एफ सी का कार्ड है तो आपको सेवन फिफ्टी रुपीज़ के आसपास का कैशबैक भी मिलने वाला है। तो मतलब कि जो इसकी प्राइस होगी इफेक्टेड प्राइस आफ्टर डिस्काउंट वो लगभग से एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको Mi Watch Revolve Active मिल जाएगी अगर आप इनके नेक्स्ट सेल वगैरह में खरीद लेते हो। तो अगर आप प्राइसिंग देखो दोस्तों तो टेन थाउजेंड रुपीज़ में लॉन्च की गई है। जैसे आपको Mi Watch Revolve देखने को मिलती थी जब लॉन्च हुई थी तो उसकी भी प्राइस टेन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास ही। तो अगर आपको ये सोच रहे हो कि आपको Mi Watch Revolve बाय करनी चाहिए या फिर Mi Watch Revolve Active को बाय करना चाहिए इस टाइम पर, तो आपको definitely Mi Watch Revolve Active को बाय करना चाहिए क्योंकि ये Mi Watch Revolve का सक्सेसर है। अब अगर आप देखोगे तो Mi Watch Revolve की प्राइसिंग अब कंपनी कम करने वाली है क्योंकि उन्होंने उसी प्राइस में नई smartwatch को लॉन्च कर दिया है। तो अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ से काफ़ी अच्छी smartwatch होने वाली है। अगर आपको लेना है Mi Watch Revolve Active तो डेफिनेटली आप जाके बाय कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि मेरे तरफ से दिया गया ये अपडेट या फिर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करो कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।